नमस्कार, स्वागत है आप सभी का मेरे YouTube चैनल पर। आ, हम लोग बात करेंगे हिंदी साहित्य इतिहास की परंपरा को लेकर के। तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि आखिर इतिहास क्या है। तो इतिहास के दो अर्थ हैं, यानी कि ऐसा ही था, ऐसा ही हुआ। यानी कि जब इतिहास लिखा जाता है उसमें यही लिखा जाता है कि वास्तव में जो हम बात लिख रहे हैं वो ऐसी ही थी या फिर ऐसा ही हुआ था। तो अतीत की किसी भी वास्तविक घटनाक्रम का लिपिबद्ध रूप इतिहास कहा जा सकता है। ठीक है, तो कि मतलब अतीत में जो भी कुछ घटा हुआ होता है उसका जब हम वास्तविक लिपिबद्ध वर्णन जब हम करते हैं तो वो हमारा इतिहास कहलाता है। वैसे तो अतीत के गर्भ में इतना कुछ छिपा हुआ होता है कि उसे समग्र रूप में प्रस्तुत करना किसी भी इतिहासकार के इतिहास कोई भी इतिहासकार उसे समग्र रूप में एक साथ प्रस्तुत नहीं कर पाता है। इसलिए विभिन्न इतिहासकार अपनी अपनी रुचि एवं दृष्टि के अनुसार इतिहास के कुछ पक्षों को अपने अपने शब्दों में प्रस्तुत करते हैं, अपने अपने शब्दों में लिखने की कोशिश करते हैं। प्रत्येक व्यक्ति जो कुछ देखता है उसमें उसकी वैयक्तिक रुचि के साथ साथ उसकी सामूहिक चेतना, उसके अनुभव, उसके बौद्धिक विकास या उसकी भावनात्मक प्रवृत्तियों का भी प्रभाव मिश्रित हो जाता है। और इसीलिए हम साहित्य इतिहास में बहुत सारे इतिहासकारों को पढ़ते हैं और किसी भी इतिहास ग्रंथ जो है वो दूसरे से अलग होता है। किसी हर कोई इतिहास ग्रंथ जो है उसमें अलग-अलग पक्षों को अच्छे से प्रस्तुत किया गया है। किसी में कोई पक्ष बहुत अच्छे से प्रस्तुत हुआ है, किसी में किसी पक्ष के बारे में बहुत अच्छी बात हुई है। तो साहित्य इतिहास की एक लंबी परंपरा है और बहुत से इतिहासकारों ने साहित्य इतिहास लिखा है। अगर हम जो इतिहास की जो वैश्विक इतिहास यानी कि विश्व में जो पहला इतिहास कब लिखा गया, इस पर अगर हम थोड़ी सी बात करें तो एक आ, मान विद्वानों का ये मानना है कि इस परंपरा का जो आरंभ है वो एक ग्रीक विद्वान हीरोद्योतस नाम का एक व्यक्ति है, एक इतिहासकार है, एक विद्वान है हीरोद्योतस नाम के, जो कि चार सौ चौरासी ईसा पूर्व जिनका जन्म हुआ था, जिनका आविर्भाव चार सौ चौरासी में हुआ था और ये इनकी जो समय सीमा है वो चार सौ चौरासी से लेकर के चार सौ ईस्वी ईसा पूर्व तक थी। तो इन्हें जो है इतिहास परंपरा का आरंभ इनसे माना जाता है और इनका ये मानना था कि इतिहास परिवर्तन की प्रक्रिया है।
उससे यह सिद्ध होता है कि प्रत्येक सत्ता अपने चरम पर पहुँच करके, अपने चरम उत्कर्ष पर पहुंचकर अंत में अपकर्ष की ओर अग्रसर हो जाती है। तो ये हीरोद्योतस का ये मानना है। इसके अतिरिक्त जो है इतिहास के बारे में लक्ष्मी सागर वार्ष्णेय कहते हैं कि इतिहास क्या है, क्या इतिहास नहीं है इस बारे में। तो उनके बहुत अच्छा तरीके से उन्होंने इस बात को प्रस्तुत किया है। वो कहते हैं कि साहित्य इतिहास न केवल साहित्य का पुनरावृत अथवा उसके अतीत का इतिहासात्मक विश्लेषण है, न केवल कला पाठालोचन है, न केवल विधाओं और आंदोलनों का विकास क्रम या धारा निरूपण है और न केवल आलोचना है। साहित्य इतिहास का उद्देश्य न केवल कलाकारों को जन्म देना है, न संस्कृति का प्रचार करना है और न अध्यापक बनाना है। तो वो कहते हैं कि साहित्य इतिहास का साहित्य इतिहास इसलिए लिखा जाता है, साहित्य इतिहास मानव जीवन की ऊर्जा, उसके सूक्ष्म स्फुलिंग यानी कि उसकी ऊर्जा की चिंगारी, उसके चेतना के व्यापक ज्ञान की एक विशिष्ट होने के कारण उसका अपना स्वतंत्र अस्तित्व सर्वोच्च साधन है। यानी कि साहित्य इतिहास मानव जीवन में ऊर्जा प्रदान करता है, उसके अंदर सूक्ष्म स्फुलिंग पैदा करता है, सूक्ष्म चिंगारियाँ उसके अंदर ऊर्जा की सूक्ष्म चिंगारियाँ उत्पन्न करता है, उसकी चेतना को व्यापक करता है, उसके अंतर उसमें उसमें उसको एक विशिष्ट ज्ञान की ओर ले जाता है और इसीलिए साहित्य इतिहास का अपना सर्वोच्च और स्वतंत्र अस्तित्व है। साहित्य इतिहास वो ये कहते हैं कि साहित्य इतिहास एक ऐसी खोज का माध्यम है जिससे मानव मन का वह पक्ष जुड़ जाता है जो हमारे अस्थि चर्ममय देह के अस्तित्व से ऊपर है। तो उनका कहना है कि साहित्य इतिहास से मनुष्य का मस्तिष्क वह वह अवचेतन मन जुड़ जाता है जो कि उसके अस्थि चर्ममय, जो हाड मांस से जो कि ऊपर है। वे कहते हैं कि मैं साहित्य इतिहास को ज्ञान की ऐसी विधा मानता हूँ जो कृतियों के अध्ययन द्वारा निरंतर परिवर्तनशील जीवधारियों का सार्वभौम के भीतर विकास स्थिर करती है। तो वो भी जो है इतिहास को जो है परिवर्तनशील मानते हैं और जीवधारियों की विकास की विकास को उसके अंतर्गत देखते हैं। तो ये तो रहा कि इतिहास क्या है, क्या इतिहास नहीं है, इतिहास की, इतिहास का अस्तित्व क्या है, इन सब के बारे में। अब अगर हम भारतीय इतिहास की बात करें, भारत में जो हम हिंदी साहित्य इतिहास की बात करें, क्योंकि हमारा मुख्य विषय जो है वो हिंदी साहित्य इतिहास है, तो हिंदी साहित्य इतिहास का जो विवेचन है वो कब से किया जाता है? तो हालाँकि भारत में वेद, ब्राह्मण ग्रंथ, उपनिषद, महाकाव्य, पुराण आदि प्राचीन इतिहास परंपरा मानी गई है। इतिहास के प्राचीन भारतीय दृष्टि जो आधुनिक इतिहास दृष्टि से मेल नहीं खाती, लेकिन ये जो इतिहास की जो प्राचीन भारतीय दृष्टि है जिसके अंतर्गत वेद, ब्राह्मण ग्रंथ, उपनिषद, पुराण, महाकाव्य आदि आते हैं, यह आधुनिक इतिहास दृष्टि से मेल नहीं खाती और इसलिए आधुनिक इतिहासकारों की दृष्टि में प्राचीन भारत में इतिहास लेखन नहीं हुआ था। आधुनिक इतिहासकार ये मानते हैं कि प्राचीन भारत में प्राचीन भारत में या प्राचीन भारतीय साहित्य में कोई भी इतिहास नहीं लिखा गया था। हालाँकि नलिन विलोचन शर्मा जो जिन्होंने 1960 में साहित्य का इतिहास दर्शन नामक पुस्तक लिखी, उसमें उन्होंने इसका विरोध किया है। उन्होंने अपनी किताब के अंतर्गत एक निबंध लिखा जिसमें उन्होंने लिखा, इस निबंध का शीर्षक उन्होंने उनके इस निबंध का शीर्षक है साहित्यिक इतिहास की प्राचीन भारतीय परंपरा संस्कृत। और इसमें वो ये स्पष्ट करते हैं कि पाश्चात्य दृष्टि से प्रभावित इतिहासकारों ने संस्कृत साहित्यिक परंपरा की ओर परंपरा और किंवदंतियों की उपेक्षा करके साहित्य इतिहास चिंतन को विकृतिपूर्ण बना दिया। हालाँकि कुछ भी हो, लेकिन जो उन्नीसवीं शताब्दी से पहले विभिन्न कवियों और लेखकों द्वारा अनेक ऐसे ग्रंथों की रचना हो चुकी थी जिसमें हिन जिसमें हिंदी के कवियों के जीवन व्रत, उनकी रचनाओं का परिचय दिया गया, जैसे कि चौरासी वैष्णवन की वार्ता, दो सौ बावन वैष्णवन की वार्ता, भक्तमाल, कवि माला, कालिदास हजारा, ऐसे ग्रंथ हैं जिनमें कि कवियों का परिचय, उनकी कृतियों का परिचय आदि उपलब्ध है। किंतु कालक्रम और एक व्यवस्थित अध्ययन के अभाव में इन्हें इतिहास की संज्ञा नहीं दी गई और एक व्यवस्थित रूप से जो इतिहास लिखा गया आधुनिक दृष्टिकोण से, आधुनिक दृष्टि से से जो इतिहास लिखा गया, वो इतिहास जो है, वो हमारा, वो इतिहास की परंपरा जो है, वो गार्सा दत्ताशी से शुरू होती है। गार्सा दत्तासी, इनका जन्म सत्रह सौ चौरानबे में इनका जन्म हुआ था और इनका समय जो है वो 1878 तक रहा। और जो गार्सा दत्तासी हैं, ये फ्रांस के प्रसिद्ध बंदरगाह मार्सेल के रहने वाले थे और इन्होंने अपना इतिहास ग्रंथ लिखा जिसका कि नाम है इस्तवार द ला लिटरेट्यूर एंदुई हिंदुस्तानी। तो इनका ये नाम से इतिहास ग्रंथ नहीं है, लेकिन इसमें ये प्रथम व्यवस्थित इतिहास, ये पहला इतिहास ग्रंथ माना जाता है। तो पारसी विश्वविद्यालय में उर्दू के प्रोफेसर थे गार्सा दत्तासी और इन्होंने अपना जो ग्रंथ है इस्तवार द ला लिटरेट्यूर एंदुई ए हिंदुस्तानी, इसे इन्होंने फ्रेंच भाषा में लिखा। इस इतिहास का प्रथम संस्करण अठारह सौ उनतीस में प्रकाशित होता है और दूसरा संस्करण अठारह सौ सैंतालीस में प्रकाशित होता है। प्रथम संस्करण में इनके मात्र कवि परिचय उपलब्ध था और जो इनका द्वितीय संस्करण आता है जो कि अठारह सौ सैंतालीस में प्रकाशित होता है, इसमें कवियों की रचनाओं के उदाहरण भी संकलित किए गए थे। इन्हें उर्दू से अधिक अत्यधिक लगाव था और इसीलिए इनके ग्रंथ में जो 738 कवियों में से हिंदी के मात्र 22 कवियों का इसमें परिचय दिया गया है। 22 कवियों की रचनाओं के बारे में इसमें बात हुई है। नलिन विलोचन शर्मा, हालांकि उन्होंने साहित्य इतिहास की परंपरा में संस्कृत का महत्व माना है, प्राचीन हिंदी साहित्य का महत्व उन्होंने माना है, लेकिन फिर भी वो निर्विवाद रूप से ये कहते हैं, उनका एक उन्होंने अपनी इतिहास ग्रंथ में कहा है कि हिंदी साहित्य का पहला इतिहास लेखक गार्सा दत्ताशी है था, यह निर्विवाद है। नलिन विलोच विलोचन शर्मा ने हिंदी साहित्य का इतिहास दर्शन में स्पष्ट किया है। इनका इसके अलावा जो इनका ये इतिहास ग्रंथ है, इस ग्रंथ को लक्ष्मी सागर वार्ष्णेय ने अपनी भूमिकाओं सहित जो इसमें तीन सौ अट्ठावन कवि एवं लेखकों का परिचय हिंदुई साहित्य का इतिहास नाम से इन्होंने हिंदुस्तानी एकेडमी उत्तर प्रदेश इलाहाबाद से उन्नीस सौ तिरपन में प्रकाशित करवाया। तो लक्ष्मी सागर वार्ष्णेय ने इस ग्रंथ का जो है हिंदी में अनुवाद कर एक महत्वपूर्ण कार्य किया।
इसके अलावा ये जो इतिहास ग्रंथ है, ये हालाँकि ये वर्णानुक्रम में लिखा गया है, इसमें हालाँकि कालक्रमानुसार लिखा जाना किसी भी इतिहास की पहली शर्त है और इसके अलावा इसमें और भी बहुत सारी कमियाँ रह गई हैं, लेकिन फिर भी जो गार्सा दत्तासी का ये इतिहास है, इस्तवार द ला लिटरेट्यूर एंदुई ए हिंदुस्तानी, ये प्रथम होने के कारण, इसकी प्रसिद्धि के कारण इसका प्रथम होना ही है, क्योंकि किसी भी रचन, किसी भी परंपरा का, किसी भी, किसी का भी जो प्रथम प्रयास होता है वो इस कारण से महत्वपूर्ण नहीं होता है कि उसमें आ, कितना अच्छा लिखा गया है, उसमें वो कितना उत्कृष्ट है, बल्कि उसका जो प्रसिद्धि का कारण, मूल कारण होता है वो उसका प्रथम होना ही उसकी प्रसिद्धि का मूल कारण होता है। उसके बाद जो हमें मौलवी करीमुद्दीन हैं, उनकी भी एक पुस्तक के बारे में हमें थोड़ा बहुत पता चलता है, लेकिन वो पुस्तक मूल रूप से उपलब्ध नहीं है, तो उस विषय में कोई भी चर्चा हम नहीं कर सकते। इसके अलावा फिर एक उसके बाद जो दूसरी पुस्तक हमारे सामने है वो है शिव सिंह सेंगर कृत शिव सिंह सरोज। तो अठारह सौ तिरासी में शिव सिंह सेंगर ने शिव सिंह सरोज नाम से पुस्तक लिखी। तो ये भी एक इतिहास ग्रंथ है और शिव सिंह सरोज में 838 कवियों की कविताओं के प्रायः दो चार नमूने दिए गए हैं। काव्य संग्रह के उपरांत ग्रंथ का जो उत्तरार्ध भाग है उसमें 125 पृष्ठों में सेंगर जी ने 1003 कवियों के जीवन चरित्र आदि आकारादि क्रम में दिए हैं। तो शिव सिंह सेंगर ने भी जो अपना इतिहास ग्रंथ है उसमें आकारादि यानी कि वर्णानुक्रम पद्धति को ही उन्होंने क्या है स्थान दिया है। वर्णानुक्रम में ये होता है कि जैसे क नाम के जितने भी कवि और लेखक है वो एक साथ उनका परिचय दिया जाएगा, फिर ख नाम से, फिर ग नाम से, तो इस तरीके से यानी कि जैसे शब्दकोश में होता है तो वैसा ही दिया जाएगा। उसके अलावा शिव सिंह सरोज को हिंदी साहित्य इतिहास का प्रस्थान बिंदु कहा गया है। शिव सिंह सेंगर के जो शिव सिंह सरोज है इसको हिंदी साहित्य का प्रस्थान बिंदु माना जाता है और हिंदी भाषा में लिखा गया यह हिंदी का प्रथम इतिहास है। हालाँकि इतिहास लेखन के लिए जिस तटस्थता और वर्गीकरण की क्षमता आदि की अपेक्षा की जाती है उसका इसमें नितांत अभाव दिखाई देता है। फिर भी इस परंपरा का ये एक महत्वपूर्ण ग्रंथ है। आने वाले जो लेखक हैं, जो आगे इतिहास लेखक हैं, जिन्होंने उत्कृष्ट इतिहास ग्रंथ लिखे, उनके लिए यह क्या है एक आ, उनके लिए उन एक भूमिका के एक भूमिका इसने तैयार की। इस उन कवि उन इतिहासकारों ने इन ग्रंथों से कहीं ना कहीं जो है अपने इतिहास ग्रंथ लिखने में मदद ली, तो इसका भी एक महत्वपूर्ण स्थान है।
इसके बाद आगे हम अन्य इतिहासकारों के बारे में बात करेंगे, ग्रियर्सन, रामचंद्र शुक्ल, मिश्र बंधु आदि को लेकर के। तो आज का वीडियो काफ़ी लंबा हो जाएगा, इसलिए आज हम केवल गाशा दत्तासी और शिव सेंगर के ही बारे में बात कर पाए। आगे अगले वीडियो में अन्य जो इतिहासकार हैं उनके बारे में हम बात करेंगे। तो वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।